Hello students, welcome back to Sandipani Educational Academy. हमने हमारे लास्ट वीडियो में जो हमारा थर्ड यूनिट है I am a ghost whose lost lost his boo, उसके जो थर्ड तीन स्टंजा है उसका स्टडी किया था। चलो हमारा जो फोर्थ स्टंजा है उसको स्टार्ट करते हैं। But now that I am without a boo I find it rather weird. पर अब जब मैं मेरे बू के बिना हूँ तो मुझे सब कुछ अजीब लगता है, कुछ अच्छा नहीं लगता। There there's little for a ghost to do whose boo has disappeared. जिसका बू खो जाता है उसके लिए यह बहुत आ, उसके लिए गोस्ट होना एकदम छोटा हो जाता है, जिसके पास बू नहीं होता वो। Although I hover here and there, hover का मीनिंग होता है फ्लॉट इन मैड एयर, यानी कि यहाँ वहाँ मंदराना। तो मैं यहाँ वहाँ मंदराता रहता हूँ। And haunt a hundred rooms, haunt का मीनिंग होता है visit frequently and spend a long time, कि मैं अ, जो हंड्रेड रूम्स है वहाँ के सबकी विजिट ले ली है मैंने, सारी जगह पे उसको देख लिया है। It seems there's no one I can scare unless my bee my boo resumes. Resumes का मीनिंग होता है स्टार्ट्स अगेन। जब तक मेरी बू मिल नहीं जाता, जब तक वो वापस से स्टार्ट नहीं हो जाता, तब तक यहाँ पे कोई मेरे से डर नहीं रहा, मैं किसी को डरा नहीं रहा। स्केयर का मीनिंग होता है डराना, कोई भी मुझसे डर नहीं रहा। यहाँ पे हम देख सकते हैं ये जो गोस्ट है और यहाँ पे जो बच्चे हैं वो सारे उससे हंस रहे, कोई उससे डर नहीं रहा है। I am a ghost who's lost his boo, मैं वो भूत हूँ जिसका बू खो गया है। Alas a boo I lack, lack का मीनिंग होता है do not have. वो जोर से ऐसे रोते हुए कहता है अरे मेरा बू मेरे पास नहीं है। If you should find my boo then you better give it back. जब आप में से किसी को भी मेरा बू मिल जाए तो प्लीज़ उसे मुझे वापस लौटा देना। यहाँ पे हम, आ, हम पिक्चर्स में देख सकते हैं कि यहाँ पे missing boo, I have lost my boo, ऐसे वो पिक्चर्स चिपका रहा है जो गोस्ट है वो। तो ये था हमारा थर्ड, ये था हमारा फाइव स्टंजा, सिक्स स्टंजा, हमने सारे स्टंजा का अभ्यास कर लिया, स्टडी कर लिया। तो यहाँ पे एक फनी रिहाइम है कि जो भूत है उसका वर्क हो गया है, उसका बुक हो गया है, तो उसके ऊपर हमारे यहाँ पे सिक्स स्टंजा है। हमने फर्स्ट स्टंजा में देखा कि वो कह रहा है कि मेरा बुक कहाँ पे कहाँ पे खो गया है। वो कह रहे हैं कि मेरा बुक खो गया है, मुझे उसका कोई क्लू पता नहीं है, वो पता नहीं कहाँ पे चला गया है। वो जब ऐसे खो जाता है तो मुझे उदास हो जाता है, मैं एकदम डिसअपॉइंटमेंट हो जाती हूँ।
एक भूत दूसरे बू के बिना कुछ नहीं होता। फिर थर्ड स्टैंजा में हमने देखा कि वो अपने भू का कह रहा है कि प्राउड फील होता है कि मैं भीषण भूत हूँ ऐसे। फिर फोर्थ स्टैंजा में हमने देखा कि जब बुक हो जाता है उसके बिना कुछ अच्छा नहीं लगता। और उसके बाद के स्टैंजा में देखा कि वो यहाँ वहाँ मंडराता रहता है, सारे रूम में देख लेता है, पर कहीं पे भी बू नहीं मिलती, सॉरी नहीं मिलता। जब तक बू नहीं मिलता तब तक कोई इससे डरता नहीं है। लास्ट वाले में देखा कि वो लोगों को बता रहा है कि किसी को भी मेरा बू मिल जाए तो प्लीज़ मुझे वापस लौटा देना। तो यहाँ पे एक फ़नी रिहाइम है कि एक भूत है, गोश्त है, उसका बू खो जाता है तो वो कैसे परेशान हो जाता है, उसके बू के बिना उसको थोड़ा भी नहीं चलता। तो उसके ऊपर हमारा ये रिहाइम था। तो उसके सिक्स स्टैंजा हमने अच्छे से स्टडी कर लिए और इसकी जो भी एक्सरसाइज है उसकी आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। फर्स्ट ट्रू और फॉल्स है। उसके बाद का जो ये हर हर यूनिट में आता है ऑप्शन वाला वो है। उसके बाद थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में क्वेश्चन आंसर है। उसके बाद hundred to one twenty words में क्वेश्चन आंसर है। उसके बाद वन फिफ्टी और टू हंड्रेड वर्ड्स में क्वेश्चन आंसर लिखने हैं। तो ये सबकी आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे व्हाट्स द वर्ड गुड, तो यहाँ पे जो ये मीनिंग दिए गए हैं उसका वर्ड्स क्या होता है वहाँ पे ऊपर सब कुछ लिखा गया है, तो उसके ऊपर से स्टडी करना है। ठीक है। यहाँ पे जो दिए गए हैं सारे नेम्स, तो वो नेम्स को यहाँ पे फाइंड आउट करना है, वो तो आप सबको आता ही होगा। यहाँ पे देखो एक वर्ड से जैक ओ लैंटर्न, तो यहाँ पे जैक ओ लैंटर्न मिल गया तो उसको ऐसे राउंड किया है। तो ऐसे कोई भी वर्ड मिल के उसको राउंड करना है। व्हाट्स द ग्रामर बिहाइंड, उसके पीछे का जो भी ग्रामर है यहाँ पे सब कुछ पढ़ना है और उस हिसाब से ये स्टडी करना है। ठीक है, तो ये हो गई हमारी एक्सरसाइज, इसकी आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। यूनिट फोर है वो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे।